नमस्कार दोस्तों, मैं देव शर्मा। दोस्तों, आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कि नीट और जेई जो मेन का जो एग्ज़ाम अब आगे होने वाला है सितंबर में, उसके ऊपर अब आगे जो है वो क्या कुछ होने वाला है और क्या कुछ जो है वो आज स्पेशली जो है वो इन एग्ज़ाम्स के ऊपर होने वाला है, उसके ऊपर आज चर्चा करेंगे। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि नीट और जेईई मेन परीक्षा के खिलाफ दायर याचिकाओं पर जो दो याचिकाएँ जो है वो दायर की गई थी SUPREME COURT में, एक तो क्या एग्ज़ाम करवाएँ और एक बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम न करवाएँ, तो इन दोनों याचिकाओं पर अब जो है सुप्रीम सुनवाई जो है वो अब होने वाली है आज। आज होगी इस पर SUPREME COURT में सुनवाई। तो SUPREME COURT आज मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट और इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा जेईई मेन को स्थगित करने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करेगा। याचिका में कोविड नाइन्टीन संक्रमण के बढ़ते मामलों के चलते सितंबर से प्रभावित सितंबर में प्रस्तावित जेईई मेन और नीट यूजी परीक्षाओं को टालने की मांग की गई है। मामले की सुनवाई जस्टिस अरुण मिश्रा की अगुवाई वाली SUPREME COURT की बेंच करेगी। जेईई मेन जो है वो एक सितंबर से छः सितंबर तक आयोजित की जाएगी। वहीं नीट परीक्षा तेरह सितंबर को आयोजित की जानी है। अभी तक ग्यारह राज्यों के ग्यारह छात्रों ने देश से तेजी से बढ़ रहे कोविड नाइन्टीन महामारी के मामलों की संख्या को मद्देनजर जेईई मेन और नीट यूजी परीक्षाएँ स्थगित करने के अनुरोध के साथ SUPREME COURT में याचिका दायर की थी कि भाई एग्जाम जो है वो सितंबर में न कराया जाए, क्योंकि जान है तो जहान है, मोदी जी ने भी यही बोला था। याचिका में कोरोना वायरस महामारी का जिक्र करते हुए राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए की तीन जुलाई की नोटिस रद्द करने का अनुरोध किया गया है। इस नोटिस के माध्यम से ही एनटीए ने संयुक्त प्रवेश परीक्षा नीट, जेईई मुख्य अप्रैल 2020 और राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा NEET 2020 जो सितंबर में करवाने का यहाँ पे इसमें निर्णय लिया गया, इसके ऊपर जो नोटिस के ऊपर जो है वो ये रद्द करवाने की मांग की गई है। याचिका में प्राधिकारियों को सामान्य स्थिति बहाल होने के बाद ही इन परीक्षाओं को आयोजित करने का निर्देश देने का अनुरोध किया गया है। क्या SUPREME COURT में सुनवाई के चलते हो रही है जेईई मेन एडमिट कार्ड में देरी? तो हम आपको बता दें कि केस की सुनवाई के बीच जेईई मेन के लाखों छात्रों ने अपने एडमिट कार्ड का इंतजार भी है। एनटीए नोटिस के मुताबिक परीक्षा से पंद्रह दिन पहले एडमिट कार्ड जारी किए जाने थे। ऐसे में परीक्षा का जो एडमिट कार्ड है वो आज या कल में कभी भी जारी हो सकते हैं। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स का कहना है कि SUPREME COURT में जेईई मेन और नीट परीक्षा के मामलों की सुनवाई के चलते एडमिट कार्ड में जारी होने में अभी देरी लग सकती है। गौरतलब है कि पिछले कुछ समय से जेईई नीट, जेईई और नीट अभ्यर्थियों भी जो है वो ट्विटर पर लगातार परीक्षा कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच सितंबर में कराने के खिलाफ अभियान जो है वो यहाँ पे छेड़ चुके हैं। वह हैशटैग जो है वो hashtag postpone NEET and JEE के साथ मानव जो संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल जी निशंक जो है उन उनको भी टैग, एनटीए को भी टैग और मानव संसाधन विकास मंत्रालय को भी टैग करते हुए लगातार ट्वीट करते जा रहे हैं। उनकी मांग यह है कि कोविड नाइन्टीन संक्रमण की आशंका और यात्रा संबंधी दिक्कतों के चलते परीक्षा स्थगित होनी चाहिए। परीक्षा तय समय पर कराने के लिए भी SUPREME COURT में जो है याचिका यहाँ पे है। मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में बताया था आपको कि दो दो याचिकाओं पे सुनवाई है।
पहले एग्ज़ाम कराने का, दूसरा एग्ज़ाम नहीं कराने का। तो इसमें जो है वो अभिभावकों का जो है वो एक एसोसिएशन है, उन्होंने SUPREME COURT से ये मांग की थी कि एग्ज़ाम जो है वो तय समय पे, तय समय पे जो है वो करवाया जाए, तय तारीखों पे करवाया जाए। तो इसके ऊपर जो है अब SUPREME COURT देगा आदेश कि क्या होना है क्या नहीं होना। दायर याचिका में कहा गया कि परीक्षा स्थगित होने पर स्टूडेंट को भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। एग्जाम डेट आगे बढ़ने से न सिर्फ उन्हें एक अकादमिक वर्ष का नुकसान होगा, बल्कि आगे जाकर प्रोफेशनल कैरियर में भी उन्हें इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। याचिका में कहा गया कि इन्हीं प्रवेश परीक्षाओं से विद्यार्थियों के करियर की दिशा तय होती है, इसलिए ये बेहद महत्वपूर्ण है। अगर अब भी परीक्षा स्थगित होती है तो इससे विद्यार्थियों में तनाव बढ़ेगा, साथ ही उनके करियर में अनिश्चितता आएगी, इससे उनके अकादमिक प्रदर्शन पर भी बुरा असर पड़ेगा। ये उनके द्वारा जो है वो पूरा बोला गया है।